कभी भर्ती परीक्षा नहीं होती, कभी परीक्षाओं में धांधली कर अपनी जान पहचान वालों को चुन लिया जाता है और इसकी सजा भुगतते हैं वो ईमानदार परीक्षार्थी जो पूरी मेहनत से पढ़ाई करते हैं, अपने टैलेंट के दम पर सरकारी नौकरी की उम्मीद रखते हैं। आज की मांग कर रहे छात्रों में जिस परीक्षा को लेकर ये लोग हंगामा कर रहे हैं वो दारोगा भर्ती की है। पिछले साल नवंबर दिसंबर में करीब।
बहुत लोगों का था कि जिन लड़कियों का फेज वन में डीवीपीएसटी रनिंग भी हो गई है वो तो निकल गई, घबराइए मत, वो पूरा रिकॉर्ड है एक एक बच्चे का, उनको पकड़ा जाएगा। जितने भी इसमें शामिल हैं, लगभग अठहत्तर को जेल भेजा जा चुका है। तीसरी बात थी एक एसआईटी जांच हेतु, वो बात भी हमारी मान ली गई है। जो अपने डीजी साहब है, चेयरमैन साहब है भर्ती बोर्ड के, वो अनुशंसा कर रहे हैं कि जितने, तो ये मांग भी हमारी बहुत ही आराम से मांगी गई, मानी गई है। बहुत ही प्यार से उन्होंने हमसे, हमसे लोगों से बात की है और वो चीज वो लोग अभी भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर पब्लिश भी करेंगे, तो ये सब चीजें पब्लिक डोमेन में रहेंगी। तो अगर इसके बाद में जरूरत पड़ती है तो एक और मेरिट लिस्ट घटा के जारी की जाएगी और लोगों को भी डीवीपीएसटी का मौका मिलेगा। तो लगभग हमारी जितनी मांग थी वो सारी मांग भर्ती बोर्ड ने बहुत ही ईमानदारी से पूरा एविडेंस लेके एक चीज को चेक करके।
हेलो नमस्कार, जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। बहुत दिनों से कोई वीडियो नहीं आया, कोई ऐसा सच कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी, इसके रिगार्डिंग कोई वीडियो नहीं बनाया। खैर किसी ना किसी चीज़ का कोई ना कोई मतलब होता है, इसीलिए नहीं आया। पर छोड़िए इन सब बातों को। यूपीएसआई की बात करता हूँ। यूपीएसआई में क्या चल रहा है, आपने अभी ये वीडियोस देखे होंगे। बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना भीख। जब कोई खासा कुछ किसी ने आह्वान नहीं किया था, लोग बस आते गए थे, कैजुअली लोगों को बोला था कि आपको अधिकार चाहिए तो आप आइए, और बहुत बड़ी संख्या में हुजूम आया दोस्तों। लेकिन कहते हैं कि जब वक्त निकल जाता है उसके बाद ही समझ में आता है कि हम वक्त का फ़ायदा नहीं उठा पाए, और बिल्कुल सच बात है, नहीं उठा पाए। अब दिन रात बुलाते हैं, कोई आता नहीं है। कुछ चंद लोग हैं जो शुरू से सत्तर बहत्तर दिन हो गए और वो अभी भी वहीं जमे हुए हैं। उनको कुछ उम्मीद होगी इसीलिए जमे हुए हैं। खैर बिना किसी बात के तो कोई नहीं जमता, वो किसी उम्मीद में है। कोर्ट में मामला चल रहा है, कोर्ट में मामला संज्ञान में है, अठारह तारीख को फिर सुनवाई है। और आपकी इस भर्ती का फैसला देखो, अभी तो सेलेक्टेड जो बच्चे हैं वो भी ये कहते हैं कि भाई आपकी भर्ती का फैसला अठारह तारीख की सुनवाई पर डिपेंड करता है, तो आप क्यों अपना वक्त ज़ाया करते हैं? या तो आप इतने पैसे खर्च ना करते जितने आपने कोर्ट्स में पैसे खर्च कर दिए, लाखों रुपए। और जब आपने लाखों रुपए अगर जुडिशरी पर खर्च किए हैं तो उस पर थोड़ा सा यकीन भी रखिए। ये पास वाले कैंडिडेट कहते हैं कि जब आपको कोर्ट पर ही भरोसा नहीं है तो क्या गारंटी है कि सरकार आप पर भरोसा करे?
या तुम सरकार पर भरोसा करो। भाई इतने पैसे देने के बाद तो वहीं से निर्णय आना है। और बाकी के सारे हथकंडे सबने अपना के देख भी लिए। अभी एक खबर चल रही है कि एडीजी you UPSI नहीं है, वो कर्नाटका एसआई की भर्ती है जो कैंसिल हुई थी, और उस भर्ती में जब जांच हुई तो उसमें एक एडीजी संलिप्त पाया गया और एडीजी को अब जाकर पूछताछ, गहन पूछताछ के बाद उसको गिरफ्तार कर लिया गया। तो जब इतने बड़े तंत्र के अधिकारी किसी भर्ती में शामिल होते हैं और सरकार उनके विपरीत हो जाए तो जाहिर सी बात है उसको जमीन में से भी खोद के निकाल लेंगे, जैसे ये निकाल लिया। लेकिन कहीं आपका तंत्र के सामने अगर अपोज कर रहे हो, खड़े हो रहे हो, जहां पर जो राज्य का मुखिया हो, यानी जो मुख्यमंत्री हो, जो राज्य को चला रहा हो, और उन्होंने अगर ये बात कही है कि भाई भर्तियों में कोई धांधली नहीं हुई है, हम नियुक्ति पत्र वितरित करेंगे, टाइम से भर्ती होगी, कोई इसमें कुछ भी दो राय नहीं है, तो फिर समझना चाहिए, फिर समझना चाहिए कि मामला 10-20 लोगों का है नहीं, यानी इसमें वो पिसेंगे जो इसमें बैठे ना वही पिसेंगे, बाकी किसी का कुछ नहीं बिगड़ना। किसी ने कोई कुछ फ़ायदा ले लेगा, कोई कुछ फ़ायदा ले लेगा, सब अपने अपने फ़ायदे ले लेंगे। पिसेंगे वही जो मैदान में खड़े हैं या बैठे हैं, क्योंकि उनके पास दोनों चीज़ निकल जाएंगे। जैसे मैंने अभी शुरू में जो वीडियो आपने देखे होंगे कि जब वक्त निकल गया तब समझ में आ रहा है भीड़ का मतलब क्या होता है। अब भीड़ आ नहीं रही है, पहले आई थी तब उसका फ़ायदा नहीं उठा। ऐसे ही इस वक्त का मतलब बाद में समझ में आएगा कि वो वक्त अगर ज़ाया ना करते तो बैक टू बैक एग्जाम्स आ रहे हैं, कहीं ना कहीं क्या पता इसमें किस्मत काम नहीं करी, भले ही धांधली हो गई हो, ये सोचो इसमें किस्मत काम नहीं करी, उनमें से किसी में किस्मत काम कर जाती। भाई ऑप्टिमिस्टिक अगर व्यक्ति रहता है, यानी संभावनात्मक रहता है, तो उसमें क्या होता है कि इसमें इतना दंगा हो गया, लोग डरेंगे कि भाई ये फिर से दंगा होगा और फिर अगर ये कैंसिल हुई तो सारी कैंसिल होंगी, इसलिए आगे हो सकता है तंत्र में कोई गड़बड़ ना हो। या तंत्र में गड़बड़ तो ऐसा कोई भर्ती नहीं है कि जिसमें 10-5 परसेंट की गड़बड़ ना हो, होती ही होती है, चाहे वो केंद्र की हो राज्य की हो। लेकिन अगर उसमें जगह बनानी है तो कोई दूसरा उपाय है क्या? नहीं है। एक ही उपाय है कि हर भर्ती में आपको एग्जाम देना है, बार बार प्रयास करते रहना है। जिस बार हिट हो गया आपकी किस्मत लग काम कर गया, नौकरी लग जाएगी, नहीं काम कर रहा तो नहीं लगेगी। अगर इसके अलावा कोई और ऑल्टरनेट है तो वो आप बिल्कुल करें, उसमें कोई अपोज नहीं है कि कोई आपको रोक रहा है कि नहीं नहीं भाई तो ये मत करिए, गलत है ना। जो आप कर रहे हैं आप अपनी बुद्धि से बेस्ट कर रहे होंगे, उसमें किसी की कोई दो राय नहीं है। लेकिन बीइंग अ मेंटोर, टीचर होने के नाते मैं आपको यही कहूँगा, सुझावकर्ता के नाते दोस्तों, कि पढ़ाई ज़रूर करें, कुछ भी करें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पढ़ाई ज़रूर करें। अगर कोर्ट में पैसे खर्च किए हैं तो कोर्ट पर यकीन रखें, वो जो भी निर्णय देगा, ऐसा तो है नहीं उस निर्णय को कोई बदल देगा, उस निर्णय को कोई नहीं बदल सकता, ना उसको पास वाले बच्चे बदल पाएंगे ना फेल वाले। वो जो आएगा वो आएगा, तो उस पर यकीन रखो जब तुमने वो कर दिया, क्योंकि तुम्हारे ये करने से कुछ खासा फर्क पड़ नहीं रहा।
बस वक्त ख़राब ना हो जाए, ये मेरी कहने की इच्छा है और इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि थोड़ी सी फिक्र है दोस्तों। एक चीज़ और बता देता हूँ कि जिस तरीके से मैंने एक दो पोल चलाए थे और उस पोल में मैंने कहा था कि अब की बार कौन सी सरकार, तो लोगों ने कहा कि जब एक ही सरकार को आप बार बार इतना ज़्यादा जिता दोगे, ये कर दोगे, तो वो मनमानी हो जाती है। दोस्तों, सरकारों पर ठीकरा फोड़ना भी ठीक नहीं है। अगर शिक्षा के क्षेत्र में, जैसे आपने देखा होगा कि आपका शिक्षा के क्षेत्र में अगर दो चार लोग ही रहेंगे, दो चार लोग ही हैं जो हर जगह अपना प्रभुत्व बना के रखेंगे, तो जाहिर सी बात है कि वो जो भी कंटेंट, जो भी टीचर, जो भी कुछ प्रोवाइड कराएंगे, वो आपकी मजबूरी है कि वही आपको लेना है। दो, दो चार परसेंट लोग होते हैं जो सेल्फ स्टडी से ही सिलेक्शन लेंगे, उनको ज़रूरत नहीं होती कोचिंग वोचिंग की, वो ऐसे बंदे होते हैं और वो ले भी रहे हैं हर भर्ती में। लेकिन सबको, सबकी इतने बस की नहीं होती है। जो मिडिल क्लास के हैं, जिनके फंडामेंटल्स क्लियर नहीं है, उनको ज़रूरत पड़ती है कि उनको अच्छा कंटेंट मिले, कॉम्पिटिटिव क्लासेस मिलें और वो मार्केट में से बेस्ट चूज़ कर सकें कि which one is the best. अब बेस्ट मान लो जब दो या तीन ही लोग हैं तो उन मजबूरी बन जाएगी कि उन दो तीन में से ही बेस्ट चूज़ करना है। इसलिए कंपटीशन इस मार्केट में भी रहना चाहिए कि आपको एक व्यक्ति अगर कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है तो दूसरे को पता चलनी चाहिए कि भाई उसका कंटेंट हमसे बेहतर जा रहा है, हमको और मेहनत की ज़रूरत है, हमको और इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, मेहनत करो दिन रात। उसमें क्या होगा, उसमें स्टूडेंट का फ़ायदा होगा, उसमें तुम्हारा फ़ायदा होगा कि तुम्हें कंटेंट उस लेवल का मिलेगा जिसका कोई वो ही नहीं होगा, कंपटीशन ही नहीं होगा। और सब इसी में लग जाएंगे कि जितना धाकड़ चीज़ें, जितनी प्रीवियस ईयर्स की जितनी भी एनालिसिस है उसको अच्छे से ऐसे करके कंटेंट दो बच्चों का कि बिल्कुल टारगेट हिट हो, और इसमें फ़ायदा स्टूडेंट्स का होता है। तो कोई भी व्यक्ति मार्केट में नया आता है तो उसको सपोर्ट करते रहें, क्योंकि वो उनके लेवल में स्टैब्लिश हो जाएगा तो हो सकता है वो उनको कॉम्पीट करके आपके लिए बेहतर कंटेंट के लिए या तो उनको मजबूर कर दे या खुद मेहनत करके वो कंटेंट आपको प्रोवाइड कराए। ठीक है दोस्तों, तो बदलाव हर जगह ज़रूरी है, सिर्फ सरकार में नहीं, बदलाव आपके अपने अंदर भी ज़रूरी है। जो एक अप्रोच लेके, एक ही तरीके की चीज़ें लेके जो चल रहे हो, उसमें बदलाव की ज़रूरत है, उसमें भी बदलाव की ज़रूरत है। एक जैसा तो कोई भी चीज़ एरिस्टोक्रेसी हो जाती है, यानी मोनोपोली टाइप की हो जाती है कि वो ऐसा समझता है कि मेरे अलावा तो कुछ नहीं, चाहे फिर वो सरकार हो, चाहे फिर वो कोई प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो कोई ऑफलाइन कोचिंग हो, कोई भी व्यक्ति हो, जब उसको ये लगता है कि सब घूम फिर के मेरे ही पास आना है, तो वो तानाशाह टाइप हो ही जाता है। ठीक है, तो आप कोशिश करें अपने निर्णय अच्छे से लें, मेहनत करें, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। जीतना है तो मेहनत करनी है, उसका कोई विकल्प नहीं है, आप उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, जॉब चाहिए तो मेहनत करें, एक बार नहीं बार बार मेहनत करें। सूरज ऐसा नहीं एक बार निकल गया तो जा ही नहीं रहा, जाता है, वो भी चक्कर लगाता है क्योंकि उसको अपना काम करना है। उसको पता है कि दो दिन मौसम ख़राब की वजह से नहीं निकला, इसका मतलब ये नहीं है कि धूप निकालनी ही नहीं है। तो दोस्तों एक दो जगह चार जगह सिलेक्शन नहीं होता, क्योंकि सिलेक्शन तो किन्हीं उन्हीं का होना ना जितनी पोस्ट निकली है। अब उसमें जो सर्वाइवल ऑफ the fittest वाली जेनेटिक एल्गोरिथम है कि जो सबसे बेस्ट होंगे वही सर्वाइव करते हैं। अब वो सर्वाइव कर गए, मान लो उनमें कुछ गलत लोग भी सर्वाइव कर गए, तो आपके आगे अपॉर्चुनिटी आपके पास भी है कि जो आगे वाले बच्चे हैं उनमें आप बेस्ट ऑफ the survival बने। ठीक है, तो यही बुद्धिमानी की तो यही बात है। बाकी बहसबाजी या वाद विवाद की तो पचास तरीके की बातें होती हैं, सबको तो कोई खुश नहीं कर सकता ना।
चलो अपना ख्याल रखो, खुश रहो। थोड़ा सा मेरा बस यही कहना है कि जो भी निर्णय लें अपने पूरे विवेक से, अपनी पूरी बुद्धिमानी से लें, ठीक है, जिससे आपके भविष्य में आपको हेल्प मिले। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, God bless you all.